Pakistan-occupied Kashmir में इन दिनों लोगों का सरकार के खिलाफ प्रदर्शन काफी जोरों शोरों से जारी है। बताया जा रहा है कि ये प्रदर्शन आसमान छूते महंगाई और बिजली के बढ़ते रेट को लेकर किया जा रहा है। नमस्ते, मैं हूं धीरज कुमार और स्वागत है आपका MyIndMakers पर। कुल मिलाकर PoK की स्थिति काफी गंभीर हो चुकी है, जिसमें अब तक PoK का काफी नुकसान हो चुका है। PoK का ये हाल ऐसा इसलिए भी हुआ है क्योंकि Pakistan एक घटिया सिस्टम मैनेजमेंट के तहत अपने रिसोर्सेस की फिजूल खर्ची करता आया है। इसके साथ साथ Pakistan में corruption और उल्टे सीधे पॉलिसीज को सरकार के द्वारा लागू किया जाता आ रहा है, जिसकी वजह से Pakistan की आज ये दुर्दशा हुई है। बहरहाल PoK के बारे में बात की जाए तो यहाँ के लोगों को जबरन हाई electricity बिल पे करने को लेकर मजबूर किया जा रहा है। गौरतलब है कि ये क्षेत्र काफ़ी बड़ी मात्रा में electricity प्रोड्यूस करता है। हालांकि Pakistan सरकार के द्वारा electricity के दाम को पिछले तीन महीने में दोगुना कर दिया गया है, जिससे वहां के गुस्साए लोग प्रदर्शन करने सड़कों पर उतर आए हैं। इसके अलावा PoK के नागरिकों को रोजमर्रा के जरूरी सामानों को लेकर भारी मात्रा में टैक्स चुकाना पड़ रहा है। वहां की सरकार के द्वारा सब्सिडी के तहत दिए जाने वाले गेहूं के आटे पर भी घूसखोरी जारी है। Pakistan के प्रदर्शनकारियों के द्वारा ये आरोप लगाया जा रहा है कि Pakistan की सरकार ने पिछले सात दशकों से उनका शोषण किया है और Pakistan के रिसोर्सेज की अंधाधुंध लूटपाट भी की है। बहरहाल PoK वहां के नागरिकों के आक्रोश की आग में झुलस रहा है, जबकि वहां के दुकानों को जबरन बंद कराया जा रहा है। PoK के कुछ क्षेत्र जैसे पूंछ और रावलकोट में लोगों ने Pakistan के खिलाफ पूरी तरीके से बगावत छेड़ दी है। आपको बता दें, वर्ष दो हज़ार पाँच में कश्मीर के दोनों साइड के बॉर्डर ट्रेड को खुला रखा गया था, लेकिन Pakistan ने इसके बाद इस बॉर्डर ट्रेड में रुकावट डालकर इसे बंद कर दिया था, जिसके चलते कई लोगों के व्यापार में काफी बुरा असर पड़ा था। अब वहां के लोग ये मांग कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर और PoK के बॉर्डर ट्रेड को दोबारा फिर से खोल दिया जाए। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।